चलिए आज हम ना एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं ind as 33 का, which is basically कि आप अगर आपको मल्टीपल पोटेंशियल ऑर्डिनरी शेयर्स दिए होंगे तो आप किस तरीके से डाइल्यूटेड EPS निकालेंगे। ठीक है, तो the topic is computation of computation of diluted earning per share in case of multiple POS, multiple potential ordinary shares, shares या फिर I can say POS। ठीक है जी, इतनी बात समझ आती है। चलो देखो अब ये इसमें क्या स्पेसिफिक है पहले तो मैं आपको ये बता दूं। देखो डाइल्यूटेड EPS तो ind as 33 में हम सबने पढ़ा है कि डाइल्यूटेड EPS किस तरीके से निकालते हैं। सिंपल सा फंडा होता है कि अगर हम पोटेंशियली ऑर्डिनरी शेयर्स को ये मान ले कि वो ऑर्डिनरी शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे तो आपका क्या EPS आएगा, that will be diluted EPS। Generally reduce होकर आता है इसलिए डाइल्यूटेड EPS कहा जाता है। अगर बेसिक EPS से ज्यादा आ रहा होगा तो एंटी डाइल्यूशन हो जाता है, उसको आप इग्नोर कर देते हैं। ठीक है, अब प्रॉब्लम कम्स कि जब आपके पास मल्टीपल पोटेंशियल ऑर्डिनरी शेयर्स है, जैसे मान लीजिए आपको एक सिचुएशन दे दी जाए जहां पर ऑप्शंस भी है, पार्टली पेड शेयर भी है, कंटिजेंटली इशूएबल शेयर्स भी है, कन्वर्टेबल डिबेंचर, कन्वर्टेबल बॉन्ड्स वगैरह बहुत कुछ दे रखा है, तो वहां पे आप सिचुएशन को कैसे अप्रोच करेंगे। वहां पर प्रॉब्लम क्या आती है, देखिए हो सकता है कोई एक पर्टिकुलर पॉस डाइल्यूटिव हो तो दूसरा हो सकता है एंटी डाइल्यूटिव हो। अब आपको नहीं पता तो आपको आइडेंटिफाई करने का करना पड़ता है कि कौन सा डाइल्यूटिव है कौन सा एंटी डाइल्यूटिव है, क्योंकि डाइल्यूटिव का इंपैक्ट लेना होता है, एंटी डाइल्यूटिव का इंपैक्ट नहीं लेना होता। ठीक है, तो इसीलिए अगर मल्टीपल पॉस है उस केस में DEPS कैसे निकलेगा आज मैं आपको समझाऊंगा एक क्वेश्चन की हेल्प से। ये ICAI का क्वेश्चन है जो 8 नंबर का आ रखा है, तो इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इस क्वेश्चन के थ्रू मैं आपको स्टेप्स भी लिखवाऊंगा कि किस तरीके से आप आ, इस तरीके के क्वेश्चन को अप्रोच कर सकते हैं और इन अदर वर्ड्स आप मल्टीपल पॉस के केस में डाइल्यूटेड EPS निकाल सकते हैं। ठीक है, आइए जरा पहले एक बार क्वेश्चन रीड कर लेते हैं क्विकली। देखिए, you are required to compute basic and diluted EPS of the company for the financial year 2019-20. आपको बेसिक और डाइल्यूटेड EPS दोनों निकालना है। बेसिक EPS में तो चलो कुछ होता नहीं, प्रॉफिट अपॉन में नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स कर दूंगा तो भी काम बन जाता है, करेक्ट। डाइल्यूटेड EPS में थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। क्वेश्चन क्या कह रहा है, the following information is available relating to Space India Limited for the financial year 2019-2020. हमने कहा net profit attributable to equity share holder is इतना। लीजिए आपको दे दिया net profit attributable to equity share holder, बहुत बढ़िया। अगर आपको याद हो तो बेसिक EPS कैसे निकलता है, न्यूमरेटर में आता है net profit attributable to equity share holder और you can say ordinary shares divide by weighted average number of ordinary shares outstanding during the year, correct, या फिर equity shares outstanding during the year.
जो आपको अगली लाइन में उसने दे भी दिया, number of equity shares outstanding. तो ये तो भैया बेसिक EPS तो इसने काम खत्म कर दिया, बस इस 90,000 को 16,000 से डिवाइड कर दो, काम खत्म हो जाता है, करेक्ट। तो चलो पहले मैं आपके लिए यहाँ पे बेसिक EPS निकाल देता हूँ। तो जब मैं अपना आंसर सॉल्व करूंगा तो मैं यहाँ पे लिखूंगा as per accounting sorry Ind AS 33 basic EPS क्या होता है मेरे पास, I will write basic EPS is equal to earnings available for equity share holder. Exam में जब आप लिखेंगे तो आप ये शॉर्ट फॉर्म नहीं लिखेंगे, आप पूरा लिखेंगे, नहीं तो इंस्टीट्यूट भी आपके नंबर शॉर्ट कर देगा, याद रखना। Weighted average number of equity shares outstanding during the year, ठीक है, इतनी बात क्लियर। हमने कहा ये दे रखा है आपको 90,000, डिनोमिनेटर दे रखा है 16,000, जस्ट डिवाइड करने का काम है और कुछ नहीं करना। आपके पास क्या आ जाएगा, बेसिक EPS आ जाएगा। तो मैंने डिवाइड कर लिया, लो इट्स 5.625 आ गया बेसिक EPS। पहली बात समझ आ गई, चलो बहुत बढ़िया। अब क्या कह रहा है आगे वो देखो, आगे कह रहा है average fair value of one equity share during the year, ये फेयर वैल्यू दी है, ओके। वैसे देखो EPS में फेयर वैल्यू का कोई काम नहीं होता, सिर्फ एक ही जगह फेयर वैल्यू काम आ रही होती है, वो है कि अगर आपको ऑप्शंस मिल रहे हैं या राइट इशू हो रहा है तो वहां पे आप फेयर वैल्यू यूज करते हो नंबर ऑफ शेयर्स निकालने के लिए या पोटेंशियल ऑर्डिनरी शेयर्स निकालने के लिए, करेक्ट। तो इसका भी कहीं ना कहीं यूज होगा क्योंकि आगे ऑप्शन दिया है तो ऑप्शंस के लिए। क्या दिया है, पोटेंशियल ऑर्डिनरी शेयर्स दिया है आपको, पॉस बता दिया कि भैया ये पॉस है, ये है, ये है, ये तीन पॉस दे दिए उसने एक तरीके से। चलो ऑप्शंस दिए हैं, 900 ऑप्शन है with exercise price of 75, okay 900 options है, ठीक है। एक्सरसाइज प्राइस कितना दिया है, 75। तो क्या इस केस में 900 के 900 ऑप्शन पॉस होंगे? The answer is no. अगर आपको याद हो कि या आपको आपने कहीं पढ़ा हो तो ये होता है कि ऑप्शन अगर फेयर मार्केट वैल्यू से लोअर पे है तो जितना परसेंटेज लोअर पे है उसके अकॉर्डिंग आप पॉस निकालते हो, करेक्ट। तो अभी मैं आपको पॉस निकाल के दिखा दूंगा थोड़ी देर में। फिर है convertible preference shares, okay 7500 preference shares है which is entitled to a cumulative dividend of rupees 9 per share, ठीक है। Each preference share is convertible into two equity share, her preference share दो में कन्वर्टेबल है, दो इक्विटी शेयर मिलेंगे इसके बदले, ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं, बहुत अच्छी बात है। एप्लीकेबल कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स इतना दे रखा है आज की डेट में। वैसे देखो dividend tax is not applicable, but since question institute का 1920 का है तो इसलिए उन्होंने डिविडेंड टैक्स दे रखा था, तो कोई दिक्कत नहीं, अब डिविडेंड टैक्स लेके सॉल्व कर लेंगे, but currently DDT is abolished, ठीक है। चलो टेन परसेंट कन्वर्टिबल डिबेंचर आपको दे दिए हैं, सौ रुपए का एक डिबेंचर है, टोटल दस लाख रुपए के डिबेंचर है and each debenture is convertible into four equity shares. Okay ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया। देखिए ऑप्शंस भी इक्विटी शेयर में कन्वर्टिबल है, प्रेफरेंस शेयर भी इक्विटी शेयर्स में कन्वर्टिबल है, डिबेंचर भी इक्विटी शेयर में कन्वर्टिबल है, इसीलिए तीनों पोटेंशियल ऑर्डिनरी शेयर्स होंगे। क्यों होंगे? पोटेंशियल ऑर्डिनरी शेयर्स वो होते हैं जिनके बदले में फ्यूचर में इक्विटी शेयर्स मिले या ऑर्डिनरी शेयर्स मिले। अब ऑप्शन के बदले में भी इक्विटी शेयर मिलेगा, कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर के बदले में भी फ्यूचर में इक्विटी शेयर आएगा, कन्वर्टिबल डिबेंचर के बदले में भी फ्यूचर में इक्विटी शेयर आएगा, इसीलिए ये तीनों क्या होंगे? पोटेंशियल ऑर्डिनरी शेयर्स। ठीक है, ऑल्दो क्वेश्चन ने लिखा हुआ है बट मैंने आपको रैशनल भी बता दिया। ये टैक्स रेट दे दिया, हमने कहा ठीक है जी, बहुत अच्छी बात है। अब तो सिर्फ डाइल्यूटेड EPS निकालना है, चलो निकाल लेते हैं। देखो डाइल्यूटेड EPS निकालने के लिए आपके कुछ पर्टिकुलर स्टेप्स हैं, अगर आप इन स्टेप्स को फॉलो करेंगे ना, बिलीव मी this thing आपके लिए कभी भी चैलेंज नहीं होगा। Computation of diluted EPS, इसके स्टेप्स मैं यहाँ पे साइड में लिख देता हूँ और लेफ्ट साइड में सॉल्व करना शुरू करूंगा। Steps for computing diluted EPS, क्या क्या स्टेप्स हैं देखो। सबसे पहले आप निकालो कि आपके कौन कौन से पॉस हैं। तो सबसे पहले स्टेप वन पे आप आइडेंटिफाई करो पॉस। देखो हर इंस्ट्रूमेंट जो कन्वर्टिबल होता है वो पॉस नहीं होता, ये चीज याद रखना। अब कन्वर्टिबल किस में है? मान लीजिए preference share is convertible into debenture, then it will not be a POS. Debenture is convertible into preference share, then it will not be a POS. यहां तो क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड था, बट क्वेश्चन कॉम्प्लेक्स भी हो सकता है। तो आपको सबसे पहले आइडेंटिफाई करना पड़ेगा पॉस कौन से हैं, कौन से ऐसे इंस्ट्रूमेंट है जो इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट हो रहे हैं। सिर्फ अगर आपको लिखा होता सिर्फ डिबेंचर या प्रेफरेंस शेयर तो क्या ये पॉस होता? The answer is no. Being debenture और preference share is not itself a POS. POS के लिए जो मेन कंडीशन है कि भैया ये फ्यूचर में ऑर्डिनरी शेयर्स या इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे या इनके बदले ऑर्डिनरी शेयर्स या इक्विटी शेयर इशू होंगे। ठीक है, तो सबसे पहले स्टेप पे आइडेंटिफाई करना है आपको पॉस कौन से है। स्टेप नंबर टू पे आप निकालो नंबर ऑफ पॉस, और दूसरे शब्दों में नंबर ऑफ ऑर्डिनरी शेयर्स या equity share that will be issued. दूसरे पे हम पॉस निकालते हैं, नंबर ऑफ पॉस कि कितने पॉस हैं। पॉस मतलब हम पोटेंशियल ऑर्डिनरी शेयर्स काउंटिंग में निकालते हैं। स्टेप वन पे हमने आइडेंटिफाई किया कौन पॉस है, स्टेप टू पे हम नंबर निकालेंगे। स्टेप नंबर थ्री पे मैं निकालूंगा increase in earnings due to conversion of POS, due to conversion of POS of POS. अगर मैं ये अज्यूम कर लूं कि मेरे potential ordinary shares ordinary shares में कन्वर्ट हो जाते हैं या इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो जाते हैं तो मेरी नेट प्रॉफिट में क्या इंक्रीज होगा। अब अगर मैं इसके केस में बात करूं, एक जनरल प्रिंसिपल की अगर मैं बात करूं तो मैं आपको एक समरी में बता भी देता हूं। देखो जनरली क्या होता है, अगर आप बात करो आपके पास अगर ऑप्शन है तो ऑप्शन के केस में जनरली कुछ भी इंक्रीज नहीं होता। क्यों? क्योंकि ऑप्शन का कोई खर्चा डला नहीं होता। बट अगर ऑप्शन से रिलेटेड कुछ भी पी एंड एल में डला है तो उसका इंपैक्ट ले लेना। Take impact if anything is accounted. जैसे अगर एमटीएम डाला है आपने या फेयर वैल्यूएशन का कुछ इंपैक्ट डाला है ind as 109 के अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग तो उसका इंपैक्ट ले लेना। ठीक है, मान लीजिए आपने खर्चा डाला है तो यहाँ पे पॉजिटिव आ जाएगा, इनकम डाली है तो यहाँ पे नेगेटिव उतना नंबर आ जाएगा। सेकंड है आपके पास प्रेफरेंस शेयर्स। प्रेफरेंस शेयर्स के केस में जनरली जो डिविडेंड होता है वो आपका इंक्रीज इन अर्निंग होता है, क्योंकि अब आपको क्या होगा, डिविडेंड पे नहीं करना पड़ेगा, जिसकी वजह से आपका क्या हो जाएगा, इनकम बढ़ जाएगी। तो कितने से बढ़ेगी, डिविडेंड से बढ़ेगी। अगर आप बात करो बॉन्ड की या डिबेंचर की, तो बॉन्ड और डिबेंचर को आप इंटरेस्ट पे करते हो, तो जब ये कन्वर्ट हो जाएंगे तो आपको इंटरेस्ट या इंटरेस्ट पे नहीं करना पड़ेगा। And since interest tax deductible होता है तो it will be interest one minus taxation. ये आ जाएंगी आपकी अर्निंग्स। ठीक है, तो यहां पे आपने स्टेप थ्री क्लोज किया। Then आता है स्टेप नंबर फोर, आपको निकालना है इंक्रीमेंटल EPS एंड आपको उसको रैंक करना है इन असेंडिंग ऑर्डर या इंक्रीजिंग ऑर्डर। तो सबसे पहले आप निकालो क्या, इंक्रीमेंटल EPS. इंक्रीमेंटल EPS बहुत सिंपल है, इंक्रीज इन अर्निंग्स जो आपने स्टेप थ्री पे निकाली है divided by number of POS जो आपने स्टेप टू पे निकाले हैं। हर पोटेंशियल ऑर्डिनरी शेयर्स के लिए ये आपको काम करना है, ऑप्शन के लिए अलग, प्रेफरेंस शेयर्स के लिए अलग, बॉन्ड डिबेंचर के लिए अलग, convertible sorry contingently issuable shares के लिए अलग, पीपीएस पार्टली पेड शेयर्स के लिए अलग। ठीक है, सबके लिए आपको अलग से काम करना है। हमने कहा ठीक है, और रैंकिंग कैसे करनी है, असेंडिंग ऑर्डर में। पहले जब जो सबसे छोटा है that will be rank one, then rank two, then rank three, जो सबसे हाईएस्ट है और हाईएस्ट रैंक है, ठीक है जी, उसकी सबसे हाईएस्ट रैंक आएगी। एंड लास्ट में compute diluted EPS for each POS one by one एक एक करके हर पॉस के लिए आपको डाइल्यूटेड EPS निकालना होगा। स्टॉप वेयर EPS इंक्रीज, जहां पे EPS इंक्रीज हो जाए मतलब वहां पे एंटी डाइल्यूशन आ गया, वहां पे रोक देना। बस इतना सा काम कर दो, क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। कोई भी क्वेश्चन उठा के देख लेना, यही बनेगा। इवन मैं यहाँ पे एक चीज और ऐड कर देता हूँ, मान लो अगर आपका पीपीएस है, पार्टली पेड शेयर या कंटिजेंटली इशूएबल शेयर, उसके केस में जनरली जो इंक्रीज होता है अर्निंग्स में वो भी जीरो होता है। ठीक है, आइए चलिए इन पांचों स्टेप्स को फॉलो करते हैं और इस क्वेश्चन को बनाते हैं। हमने कहा सबसे पहले आपको क्या करना है, एक वर्किंग नोट बना रहा हूं मैं Computation of diluted EPS के लिए एक वर्किंग नोट बना के रेडी कर रहा हूं, वर्किंग नोट। तो सबसे पहले हम करते हैं पॉस को आइडेंटिफाई स्टेप नंबर वन में। तो मैंने कहा यार मेरे पे पॉस क्या है, ऊपर से मुझे पता लग गया मेरे पे पॉस है एक ऑप्शन, दूसरा प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड, प्रेफरेंस शेयर्स, एंड तीसरा डिबेंचर्स, कन्वर्टेबल डिबेंचर्स। मेरे पे तीन पॉस है, करेक्ट। देखो मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आप प्लीज एग्जाम में शॉर्ट में मत लिख के आना, नहीं तो इंस्टीट्यूट आपके नंबर शॉर्ट कर देगा। बार बार यही चीज समझाता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया step number one. Step number two में क्या बोला है मैंने, नंबर ऑफ पॉस निकालो। चलो निकालते हैं नंबर, यानी कि नंबर ऑफ शेयर्स कितने होंगे, नंबर ऑफ ऑर्डिनरी शेयर्स। देखो अगर मैं बात करूं ऑप्शंस की, तो ऑप्शन में कैसे निकलेगा, आप बोलोगे सर 900 ऑप्शन है माइनस 900, कितने पैसे मिलेंगे वो ऊपर लिखा, और फेयर वैल्यू कितनी है नब्बे रुपया, ये नीचे लिखा, ये आ जाएगा 150। ठीक है जी। कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर कितने आएंगे, देखिए एक शेयर के बदले में दो इक्विटी शेयर है और आपके 7500 शेयर है, एक के बदले में दो, तो 7500 शेयर्स के बदले में दो के हिसाब से हो गया आपका 15,000। ठीक है, क्लियर है, ये बात समझ आती है। अगर आप डिबेंचर्स की बात करें तो 10 लाख रुपीस के डिबेंचर है और एक डिबेंचर 100 रुपए का है, तो इससे नंबर ऑफ डिबेंचर आ जाएंगे और एक डिबेंचर के बदले में आप चार इक्विटी शेयर दोगे। मैंने कहा ठीक है, तो आपने कहा सर 10 लाख रुपए के मेरे डिबेंचर है, एक डिबेंचर 100 रुपए का है, तो इससे नंबर ऑफ डिबेंचर आ गए, चार से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मेरे को number of potential ordinary shares पता लग जाएंगे, विच इज 40,000। क्या इतनी बात समझ आती है? कोई दिक्कत नहीं है, चलिए बहुत बढ़िया। अब इसके बाद मैंने आपको बोला इंक्रीज इन अर्निंग निकालो, चलो इंक्रीज इन अर्निंग्स, ये है स्टेप नंबर थ्री। ये एक टेबल बनाने लग रहा हूं जिसमें एक कॉलम ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, दो कॉलम और बना के पहले चार पांच स्टेप तो यहीं खत्म कर दूंगा मैं। इंक्रीज इन अर्निंग्स, अर्निंग्स में इंक्रीज कितना होगा, देखो ऑप्शन के केस में इसने बोला नहीं है कोई खर्चा डाला है या कोई इनकम डाला है, तो ऑप्शन की वजह से इन अर्निंग्स को कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। मानते हो बात? कन्वर्ट करो मत करो, अर्निंग्स पे कोई चेंज नहीं है। प्रेफरेंस शेयर के केस में उसने बोला था डिविडेंड है, तो अब डिविडेंड पे नहीं करना पड़ेगा, तो 7500 पे 9 रुपए के हिसाब से डिविडेंड है और उस पर 8% का डीडीटी है, कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स है। तो मैंने कहा ठीक है, 7500 पे नाइन रुपीज के हिसाब से डिबेंचर है, डिविडेंड है, एक प्रेफरेंस शेयर पे नौ रुपए का डिविडेंड है, सेवेंटी फाइव हंड्रेड शेयर पे seventy five hundred into nine हो जाएगा, प्लस आठ परसेंट का टैक्स लगा दो इस पर, तो प्लस एट परसेंट कर दो direct, seventy five hundred into nine plus eight percent equal to seventy two thousand nine hundred. Debenture के केस में मैंने क्या बोला था, इंटरेस्ट वन माइनस टैक्स। अब देख लो जरा इंटरेस्ट कितना होगा, दस लाख रुपए के डिबेंचर है, दस परसेंट का इंटरेस्ट है और ये टैक्स रेट है। चलो इंटरेस्ट होगा टेन लाख का टेन परसेंट, ये लो जी टेन लाख का टेन परसेंट, वन माइनस में टैक्सेशन, तो ये आ जाएगा एक लाख, ये आ जाएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज। ठीक है जी, इतनी बात क्लियर है। तो देखो अपने तीन स्टेप पूरे हो गए, वन टू थ्री। अब स्टेप नंबर फोर है इंक्रीमेंटल EPS निकालो। Incremental EPS, incremental EPS basically कुछ नहीं होता, if this is column A, this is column B, this is column C, this is column D, तो column D is equal to column C upon column B. Incremental EPS बताता है कि अगर आप इस शेयर्स को कन्वर्ट करने वाले हो तो इसकी वजह से कितना earning per share आने वाला है, एक तरीके से, मतलब इसका क्या इंपैक्ट होगा। तो हमने कहा ठीक है निकाल लो, C divided by D, तो मतलब zero divided by one fifty is equal to zero, seventy two thousand nine hundred divided by fifteen thousand is equal to four point eight six and seventy five thousand divided by forty thousand is equal to seventy five thousand divided by forty thousand is equal to one point eight seven five. याद रखिएगा अगर इंक्रीमेंटल EPS आपका जो बेसिक EPS है या फिर पुराना EPS है उससे ज्यादा है तो एंटी डाइल्यूशन होता है हमेशा, और अगर कम है तभी डाइल्यूशन होता है, करेक्ट। ये बात डन है। तो ये आ गया पॉइंट नंबर डी। अब पॉइंट नंबर ई में मुझे क्या करना, मतलब नेक्स्ट में क्या करना है, साथ साथ रैंकिंग करनी है। तो मैंने कहा था असेंडिंग ऑर्डर में रैंकिंग है, जो सबसे कम है उसकी rank one, then rank two, then rank three. तो सबसे कम ये है तो इसकी रैंक हो गई वन, इसके बाद one point eight seven five and then four point eight six, this is rank three, rank one, rank two, rank three, इतनी बात डन। तो यहां तक मैंने क्या कर दिया, मैंने स्टेप नंबर वन टू थ्री फोर तक कंक्लूड कर दिया। अब मुझे सिर्फ DEPS निकालना है वन बाय वन, एक एक करके सब पॉज के लिए DEPS निकालना है। सारा नंबर मेरे इस टेबल से आ जाएगा, मुझे अलग से कुछ और नहीं चाहिए। अब मैं यहाँ पे DPS की वर्किंग करनी शुरू करता हूँ। तो मैंने कहा पर्टिकुलर्स, यहाँ पे मैंने लिखा प्रॉफिट, यहाँ पे मैंने लिखा नंबर ऑफ शेयर्स।
और यहाँ पे मैंने निकाला अर्निंग per share. स्टार्टिंग में हमारे पास बिल्कुल, अगर मैं स्टार्टिंग की बात करूं, नेट प्रॉफिट कितना अवेलेबल था, net profit available for equity share holders is 90,000। सोलह हजार रुपए के, सोलह हजार आपके पास डिबेंचर्स थे, तो ये आ गया था 90,000 डिवाइडेड बाय 16,000 इज 5.625। ये आ गया था आपके पास बेसिक EPS. ठीक है, इतनी बात क्लियर है। अब देखो रैंकिंग वन किसकी है, ऑप्शन की। ऑप्शन का इंक्रीमेंटल EPS क्या है, जीरो है। Zero is less than 5.625, that means dilution आएगा। अगर इंक्रीमेंटल EPS प्रीवियस EPS से कम होगा तो डाइल्यूशन आएगा, अगर ज्यादा होगा तो एंटी डाइल्यूशन आएगा, करेक्ट। तो मैंने कहा चलो, तो मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने ऑप्शंस का इंपैक्ट लिया। मैं मानता हूं कि अगर ऑप्शंस कन्वर्ट हो जाएंगे तो क्या होगा, प्रॉफिट में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, शेयर्स 150 से बढ़ जाएंगे, तो ये आ जाएगा आपके पास, सॉल्व कर लीजिए, 90,000 16150, ये पॉस है ना, क्योंकि पॉस के यहाँ पे सिर्फ पॉस के नंबर्स आएंगे और कुछ नहीं आएगा। तो 90,000 divided by 16150 is equal to 5.5727, 5.573। देखो कम आ गया ना, हो गया ना रिड्यूस, मैंने बोला ही था अगर इंक्रीमेंटल EPS पिछले वाले EPS से कम है तो ये डाइल्यूशन ही लेकर जाएगा, एंटी डाइल्यूशन नहीं जाएगा। तो अब ऑप्शन हो गया, ऑप्शन के बाद रैंकिंग टू किसकी है, डिबेंचर्स की। डिबेंचर्स, चलो डिबेंचर्स लेते हैं। अब मैंने लिया कन्वर्टिबल डिबेंचर। डिबेंचर की वजह से इंक्रीज इन अर्निंग्स, प्रॉफिट में कितना इंपैक्ट आएगा, 75,000 रुपीज। देखो सब कुछ उसी टेबल से आ जाएगा, आपको अलग से कुछ नहीं लेके आना। शेयर्स 40,000, यहां पर इंपैक्ट आ जाएगा जी, यहां पे आ जाएगा 1,65,000, 56,150। अब जरा एक मिनट रुक जाओ, चेक करें कि इसका डाइल्यूशन आएगा एंटी डाइल्यूशन आएगा। देखो कितना EPS आ रहा है, 5.573। इसका इंक्रीमेंटल EPS कितना है, 1.875, कम है ना, डाइल्यूशन आएगा 101%। अगर इंक्रीमेंटल EPS कम होता है ना तो डाइल्यूशन आता है प्रीवियस वाले EPS से, और अगर ज़्यादा होगा तो एंटी डाइल्यूशन आ जाएगा। वह ये मैंने डिवाइड किया तो आ गया 2.94। देखो कम हो गया ना फिर से। अब नेक्स्ट क्या है अपने पास, कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर। मैं चाहूं तो ना भी करूं तो भी चल जाएगा, मालूम है क्यों? देखो 4.86, 4.86 है इंक्रीमेंटल EPS, और अभी EPS कितना चल रहा है, 2.94, ज्यादा आ गया, ज्यादा इंक्रीमेंटल EPS ज्यादा है, और इंक्रीमेंटल EPS ज्यादा है तो एंटी डाइल्यूशन आएगा 120%। देख लेना। अब बोलो करके दिखाऊं या रहने दो? वैसे तो मेरा डाइल्यूटेड EPS होगा ये, क्योंकि इसके बाद एंटी डाइल्यूशन है तो डाइल्यूटेड EPS हो जाएगा ये, बेसिक EPS हो गया ये, प्रेफरेंस शेयर की मुझे जरूरत ही नहीं है। बट फिर भी जस्ट फॉर द सेक मैं आपको करके दिखा देता हूँ। आ, मेरा प्रॉफिट्स में कितना इंक्रीज है, 72,900 इंक्रीज है, इंक्रीज इन अर्निंग ये है और नंबर ऑफ शेयर्स ये हो गए, निकाल लीजिए जरा, तो ये आ जाएगा आपके पास कितना, two three seven nine double zero seventy one one five zero, तो two three seven nine double zero divided by seven one one five zero equal to three point three four. एक बार कैलकुलेशन चेक कर लूँ मैं, one six five plus seventy two nine hundred equal to ये और fifty six one fifty plus fifteen thousand equal to ये, ठीक है। देखो बढ़ गया ना, दिस इज एंटी डाइल्यूशन, और स्टैंडर्ड एंटी डाइल्यूशन के लिए वैसे भी मना कर ही रहा होता है, तो इसको आपको इग्नोर करना है। Now you will conclude since due to convertible preference share there is anti dilution, dilution, hence it will be ignored. इसको आप क्या कर देंगे, इग्नोर कर देंगे, and diluted EPS will be will be 2.94। Thus conclude करो अब, DPS is equal to 2.94 and BEPS is equal to 5.625 per share। ठीक है जी, इतनी बात समझ आ गई। देखो ये बन गया काम, हो गया खत्म। तो कभी भी आपके पास Multiple POS के क्वेश्चंस आ रहे हैं ना, तो मेरे दोस्त कुछ नहीं करना, बस इतना सा इतना सा काम कर देना, ट्रस्ट मी दिस थिंग, आपके सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे, इससे ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा। इस वीडियो में इतना ही रखता हूं, अगली वीडियो में आपसे दोबारा मिलूंगा एक नए कंसेप्ट के साथ, एक नए क्वेश्चन के साथ। ठीक है, इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और दोस्तों से शेयर जरूर कर देना। चलो मिलता हूं आपसे दोबारा अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री श्याम।